हमारे साथ हमारा हेल्थ सेग्मेंट सेहत नामा आज हम बात करेंगे पीसी ओडी के बारे में पीसी ओडी यानि की पॉलिसिस्टिक ओवरी डिजीज महिलाओं में होने वाली आम समस्या बन गई है इस विमारी में हॉर्पोन के कारण ओवरी में चोटी चोटी गांठे पढ़ जाती हैं इस गांठ के कारण महिलाओं में बड़ी स्थर पर हॉर्पोन बदलाव होने लगते हैं क्योंकि ये गांठ पिरिड्स और प्रेग्ड्रिंसी दोनों को डिस्टरब करती है अलाकि इस विमारी की मुख्य वज़ा अभी तक पता नहीं चल पाई है लेकिन डॉक्टर्स का मानना है कि लाइस्टाइल में तेज से बढ़ता हुआ स्ट्रेस बदला हुआ लाइस्टाइल और लेट नाइट तक जगना और फिर दिन में देड तक सोना आदी PCOD के मुख्य कारण हो सकते हैं क्योंकि इन से माहिलाओं की शरीर में हॉर्मून कस्तर गड़ बढ़ाने लगता है डॉक्टर सा कहना है कि PCOD की समस्याओं इन माहिलाओं में जारा देखने को मिलती है जो नाइट शिफ्ट में काम करती है पूरी राध जगना देर राध खाने जैसे लाइस्टाइल उनकी सेहत काफी ज़रा लुक्सान पहुचा सकता है क्योंकि इस तरह से रुटीन में बाइलोजिकल क्लॉग डिस्टर्ब हो जाती है जो इस दिक्कत को बढ़ाने में बड़ा ही रोल निभा सकती है पहले सिर्फ लेट उमर में शादी करने की वज़से PCOD की समस्या महिलाओं को सामना करना पड़ता था लेकिन अब 15-16 साल की उमर भी लड़कियों को ये दिक्कत सामना करनी पड़ती है अब जानते हैं कि PCOD का असर महिलाओं की बड़ी पर कितना पड़ता है PCOD की समस्या होने पर महिलाओं को गर्भ धारन करने में तो दिक्कत होती है साथ ही हॉर्मोलल इंबैलेंस के कारण भी इमोशनल रूप से बहुत अधिक दिक्कते होने सामना करना पड़ता है इस बिमारी में वेट तेजी से बढ़ने लगता है जबकि कुछ महिलाओं को हर समय कमजोरी की शिकायत रहती है पीरेट्स में किसी को कम ब्लीडिंग होती है तो किसी को अधिक ब्लीडिंग होती है इसके साथ ही जो महिलाओं पीसी ओडी की समस्या से जूज रही होती है उनके खान पान पर विशेश ध्यान देना बहुत जरूरी होता है इनने घर का ही बना शुद भोजन करना चाहिए जादा से जादा प्रोसेस फूड को अपने आप से दूर रखना चाहिए फाइवर बेस डाइट को फॉलो कीजिए इसके लिए अपने खाने में सबजिया, दाल, दलिया आदी शामिल कीजिए कोशिश करें कि आपका भोजन कम से कम तेल वाला हो तो कि ओईली फूर आपके सेहत के लिए अच्छा नहीं होता महिला को एक बाड डॉक्टर से जरूर सला लेना चाहिए जिनको PCOD की प्रॉब्लम हूँ आज के लिए बस इतना ही ऐसे हेल्थ रेट के लिए बने रही हमारे चैनल दनगरी मीडिया के साथ तन्यवाद